एक single चीज जो गणपती बापा से मैंने सिखी है जो मुझे लगता है बहुत ज़ादा important है वैसे तो बहुत सारे लोगों ने आपने बहुत सारे post भी देखे होंगे कितीनी सारी चीज़े है आपन गणपती बापा से सिख सकते है बट जो मेरे काम की चीज़ है ठीक है और हो सके तब शायद आपके भी काम की चीज़ हो is a listen ओके सो गनपदी बापा के जो कान है ना हाती हाती का सिर है तो कान जो है बड़े-बड़े है scientifically हाती में जो कान होते है वो temperature डाउन करने के लिए काम आते हैं but as a Hindu religion है ना हम लोग symbolic चीज़ें देखते हैं अपने भगवानों में और ये symbol ये बताता है के you should be a very good listener ओके आपको अपने मन की बात बोलनी है पहले सुनो सामने वाला क्या बोल रण right listen एक single चीज से है ना आप कितने सारे जगडों से बच जाओगे कितने सारे टेंशन से बच जाओगे कितने सारे frustrating situation से आप बच जाओगे because you just listen okay पहले मूँ खोल के मत बोलो right just listen सामने वाला शायद है ना कुछ अच्छा बोले सामने वाला शायद है ना कुछ important चीज बोल रहा है and you are just missing because तुमको बोलना है ठीक है अभी का problem यह है कि हम सुनते हैं कोई board meeting में हम बैठते हैं हम सुनते हैं सुनते हैं और हम इसी लिए सुनना चाते हैं कि ता कि मैं बाद में बोल सकूँ कि अरे तुन्हे उस दिन ऐसा बोला था ना screenshot वाला culture है ना वो उस दिन इस तारिक को इतने टाइम पर तुन्हे यह लिखा था मुझे यह देख ठीक से so people are not understanding कि सामने वाला बोलना का चाता है उनको बस मतब वो ही सुनना है जो वो सुनना चाते हैं वैसे ही उसको frame करना है जैसे उनको चाहिए ठीक है तो यह सारी गलत बात है okay listen and if you don't understand then ask again कि क्या मैं सही सोच रहा हूँ आप यह बोल रहे हो right clarify करो सामने वाले को मतब अच्छे से समझो क्या बोलना चाता है वो शायद उसकी कुछ problems होगी शायद वो परिशान होगा maybe कुछ करने जा रहा होगा लेकिन काम नहीं हो रहा है उसका है मैं भी गनपदी पापपा उसका मदद करें है न resources उसके पास कम होगे बड़ सुनो तो सही याद शायद तुम उसका मदद कर सको सुनो इसलिए नहीं कि तुम उसको बता पाओ कि अरे उस दिन तुने मेरे को यह बोला सुनो ताकि तुम उसका मदद कर पाओ जहांपे कर सको गनपदी पापा मुलिया बैई बैई